नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है जोधपुर बीकानेर जिले की बड़ी खबरें। देश में चल रहे किसान आंदोलन को लेकर मंगलवार को भारत बंद की अपील का जोधपुर में फिलहाल कोई असर देखने को नहीं मिल रहा है। एक तरफ कांग्रेस व कई अन्य संगठनों ने बंद का समर्थन किया है, वहीं व्यापार महासंघ ने स्वयं को बंद से अलग रखते हुए अपने प्रतिष्ठान खुले रखने का फैसला किया है। बंद समर्थक कांग्रेस कार्यकर्ता अभी तक घरों से निकले नहीं हैं, हालांकि मंडियां भी बंद रहेंगी। साथ ही रोडवेज की बसों का संचालन भी दोपहर बाद ही होगा। ऐसे में फिलहाल शहर में सब कुछ रोजमर्रा के समान सामान्य है। सुबह से शहर में सब कुछ सामान्य गतिविधियां जारी हैं। सुबह जल्दी खुलने वाली सभी दुकानें भी खुली। सड़कों पर भी रोजमर्रा की तरह सामान्य हलचल है। शहर के अधिकांश बाजार खुले हैं, यातायात भी सामान्य है। शहर में चप्पे चप्पे पर पुलिस बल तैनात है। शहर में आज 800 पुलिसकर्मी तैनात किए गए हैं। पुलिस का कहना है कि जबरन किसी को दुकान या बाजार बंद कराने की अनुमति नहीं है। देश के किसानों के समर्थन में भारत बंद का बीकानेर में असर तो नजर आया, लेकिन मुख्य मार्गों तक ही सिमटा हुआ दिखाई दिया। दरअसल मुख्य बाजार में लोग सावधानी के मद्देनजर अपने आप ही दुकानें बंद रख रहे थे। वहीं शहर के भीतरी क्षेत्र में दुकानें खुली थी। अनाज मंडी पूरी तरह बंद रही। शहर के कोटगेट से केईएम रोड और कोटगेट से दाऊजी मंदिर तक दुकानें बंद रही। रामपुरिया कॉलेज के आगे अधिकांश दुकानें बंद थी। जोधपुर जिले की ग्रामीण पुलिस ने चलती बस में चोरी करने के छह आरोपी गिरफ्तार किए हैं। ग्रामीण पुलिस अधीक्षक राहुल बारहट ने बताया कि आरोपियों के कब्जे से 25 तोला सोना, 630 ग्राम चांदी बरामद की गई है। वे बस में यात्रियों के बैग और अटैचियों से कीमती सामान चुराते थे। बीकानेर में पंचायत समितियों के चुनाव परिणाम आने का सिलसिला शुरू हो गया है। पहला परिणाम ही चौंकाने वाला है। यहाँ लूणकरणसर पंचायत समिति के वार्ड संख्या 14 से उस दावेदार को जीत मिल गई है जो इन दिनों जेल में है। दरअसल महेंद्र सारस्वत को इस वार्ड से छह मतों से जीत हासिल हुई है। महेंद्र पर हत्या का आरोप है और जेल में बंद है। निर्दलीय महेंद्र ने चुनाव प्रचार में भी हिस्सा नहीं लिया था, लेकिन उसके मित्रों और परिजनों ने ही वार्ड प्रचार किया था। जोधपुर शहर में कोरोना संक्रमण रोकने के लिए स्टार अभियान शुरू किया गया है। जिला कलेक्टर इंद्रजीत सिंह ने बताया कि यह अभियान निगम के सहयोग से शुरू किया गया है। स्टार अभियान के तहत कोविड 19 गाइडलाइन की बेहतर तरीके से पालना करने वाले प्रतिष्ठानों, कार्यालय, संस्थान, होटल, रेस्टोरेंट्स, दुकानें व अन्य एजेंसियों की पहचान कर उन्हें स्टार पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। पाकिस्तान से सटी राजस्थान की पश्चिमी सरहद पर पहली बार सीमा सुरक्षा बल के 500 से अधिक जवान एक सौ छिहत्तर किलोमीटर की दौड़ साढ़े आठ मिनट में पूरी कर नया रिकॉर्ड कायम करेंगे। जोश से लबरेज जवान दिन रात अभ्यास में लगे हुए हैं। दौड़ ऐसी होगी जिसे देख दुश्मन देश भी थर्राएगा। पांच साल पहले पश्चिम बंगाल बॉर्डर पर बैटन रिले रेस हुई थी। पाकिस्तान से भारतीय सीमा की रक्षा करने वाले जवान 15 दिसंबर को बैटन रिले रेस में अपना दमखम दिखाएंगे।
राजस्थान उच्च न्यायालय के न्यायाधीश पुष्पेंद्र सिंह भाटी ने उम्मेद अस्पताल को 12 ऑयल हीटर भेंट किए। अधीक्षक डॉक्टर रंजना देसाई ने बताया कि न्यायाधीश पुष्पेंद्र सिंह भाटी ने अपनी बेटी के प्रसव के बाद नवजात दोहिते के नाम पर मरीजों को सर्दी के प्रकोप से बचाने के लिए जनहितार्थ 12 ऑयल हीटर भेंट किए। अभियांत्रिकी महाविद्यालय बीकानेर सहित बीकानेर के अन्य महाविद्यालयों में डायरेक्ट एडमिशन के तहत होने वाले प्रवेश के लिए रीप ने तारीख बढ़ा दी है। ईसीबी के assistant professor doctor Naveen Sharma ने बताया कि नए आदेशों के मुताबिक अब 31 दिसंबर तक विद्यार्थी रजिस्ट्रेशन करा सकेंगे। एआईसीटीई की ओर से जारी पत्र के आधार पर बीटेक में प्रवेश के लिए कैलेंडर में संशोधन किया गया है। जोधपुर शहर के राजीव गांधी नगर थाना के अंतर्गत शिक्षक कॉलोनी चौपासनी के सेवानिवृत्त पीटीआई मदन पाल सिंह के मकान में चोरी हो गई। वे परिवार सहित शादी समारोह में शामिल होने के लिए डीडवाना गए थे। अज्ञात चोर घर से चालीस हजार की नकदी, चांदी के बर्तन, सोने के जेवर आदि चोरी करके ले गए। जोधपुर शहर की यातायात पुलिस में तैनात एएसआई पर एक महिला ने दुष्कर्म का आरोप लगाते हुए सुरसागर थाने में रिपोर्ट दी है। महिला का आरोप है कि एएसआई उमाराम ने नशीला पदार्थ पिलाकर उसके साथ दुष्कर्म किया, फिर वीडियो बनाकर उसे वायरल करने की धमकी देते हुए उसके साथ कई बार यौन शोषण भी किया। मामले में डीसीपी मुख्यालय एवं यातायात राजेश मीणा ने एक्शन लेते हुए एएसआई उमाराम को सस्पेंड कर दिया। जोधपुर के शास्त्रीनगर सेक्टर एच विकास समिति की बैठक में सेक्टर की दूरभाष निर्देशिका का विमोचन किया गया। समिति की कुमुद गौड़ ने बताया कि बैठक में समिति के कार्यों के साथ भविष्य की योजनाओं पर चर्चा की गई। जोधपुर के चौपासनी हाउसिंग बोर्ड स्थित राजकीय महाविद्यालय कुड़ी भक्तासनी और राजकीय कन्या महाविद्यालय मगरा पुंजला में स्नातक प्रथम वर्ष में प्रवेशित छात्र छात्राओं के लिए मूल प्रमाण पत्र और प्रवेश से संबंधित दस्तावेज जमा होना शुरू हो गए हैं। विद्यार्थी 16 दिसंबर तक संबंधित महाविद्यालय में कोविड 19 गाइडलाइन की पालना करते हुए हार्ड कॉपी जमा करवा सकते हैं। राजस्थान आवासन मंडल की ओर से बुधवार को ई नीलामी उत्सव में प्रदेश भर में कुल 2203 नए आवास बेचे जाएंगे। जोधपुर में सर्वाधिक सोलह से ज्यादा फ्लैट्स बिकने को तैयार हैं। इसके अलावा जयपुर, हनुमानगढ़, उदयपुर और भिवाड़ी सहित अनेक स्थान पर आवास खरीदे जा सकेंगे। जोधपुर शहर की देवनगर पुलिस ने अवैध रूप से स्मैक बेच रही एक महिला को गिरफ्तार किया। उसके पास से पुलिस ने चार ग्राम स्मैक जब्त कर एनडीपीएस एक्ट में मामला दर्ज किया है। मामले में राजीव गांधी कॉलोनी की सुमित्रा बिश्नोई को गिरफ्तार किया गया है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। धन्यवाद।